नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Abhishek Pundir. एनडीए 3.0 का पहला बजट आया जिसे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पेश किया। उन्होंने अपना सातवां बजट लगातार पेश किया है जो एक अपने आप में इतिहास है। ये बजट जो है किसी के लिए खुशियां लेकर आया तो किसी के लिए इस बजट में कुछ नहीं है, ऐसा लोगों को कहना है। हर बार की तरह विपक्ष एक बार फिर से बजट पर हमलावर है। बजट पर सदन में चर्चा भी हो चुकी है, लेकिन इस बजट के बाद एक चीज ऐसी निकलकर सामने आई है जिससे सरकार की वाहवाही तो हो ही रही है और जो टेलीकॉम इंडस्ट्री में जियो की बादशाह थी उसे भी उसे भी चैलेंज करने का काम अब सरकार ने खुद उसे चैलेंज करने का बीड़ा खुद सरकार ने उठा लिया है। वो क्यों उठा लिया है? क्योंकि इस बार के बजट में टेलीकॉम इंडस्ट्री को पांचवा सबसे ज्यादा, पांचवा सबसे बड़ा बजट दिया गया है। एक दशमलव दो लाख दो आठ लाख करोड़ रुपए का बजट टेलीकॉम इंडस्ट्री को दिया गया है, जिसमें से ये सारा बयासी हजार नौ सौ कुछ करोड़ रुपए, मतलब अगर राउंड फिगर आप लगाएं तो तकरीबन तिरासी हजार करोड़ रुपए बीएसएनएल के इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च किए जाएंगे, बीएसएनएल के रिवाइवल पर खर्च किए जाएंगे। तो जिससे जो मोनोपोली टेलीकॉम इंडस्ट्री में चल रही थी उस मोनोपोली में जियो हो, वोडाफोन हो या फिर आपका एयरटेल हो, सबकी जो बादशाहत चल रही थी वो अब धीरे धीरे खत्म हो जाएगी, क्योंकि अकेले बी जियो के पास 45 करोड़ से ज्यादा कस्टमर है। लेकिन अब सरकार ने जो कदम उठाया है उसके बाद कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं। सवाल उठ रहे हैं कि क्या अंबानी जी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नाराज हैं, क्योंकि कोई भी काम अगर इस देश में होता है तो उसमें राजनीति अक्सर अपना घर बना ही लेती है और बीएसएनएल ने भी ताबड़तोड़ तरीके से अपना काम शुरू कर दिया है। तो क्या अंबानी जी से मोदी जी की नाराजगी है और उसकी वजह से ये इंतकाम प्रधानमंत्री मोदी ले रहे हैं, ऐसा चर्चा में आम लोगों की है, वो भी आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको दिखाता हूं कि बजट में क्या-क्या मिला है टेलीकॉम इंडस्ट्री में। जरा टेक्स्ट चलाइएगा, थोड़ा दिखाइएगा। इस बजट 2024 में केंद्र सरकार की तरफ से 1.2 लाख करोड़ रुपए का बजट दिया गया टेलीकॉम को, जिसे टेलीकॉम प्रोजेक्ट और सरकारी टेलीकॉम कंपनी बीएसएनएल के टेक्नोलॉजी अपडेट पर खर्च किया जाएगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि कुल बजट आवंटन में बीएसएनएल और एमटीएनएल को करीब 1 लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे। तो यहां गौर करने वाली बात यह है कि रिवाइवल के लिए इसमें से बयासी हजार नौ सौ सोलह करोड़ रुपए को बीएसएनएल के टेक्नोलॉजी अपग्रेड और बुनियादी ढांचे में बदलाव पर खर्च किया जाएगा। मतलब जो बीएसएनएल अब तक 3G था और 4G कहीं-कहीं चल रहा था, वो अब पूरे भारत में घर-घर तक, गांव-गांव तक 4G पहुंचाएगा और पहले से ही 5G का जो उसका ढांचा है वो तैयार है। 17,000 करोड़ रुपए यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड से आएंगे। 17,000 करोड़ रुपए को टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर भारतनेट और रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर खर्च किया जाएगा।
इनमें से 17,510 करोड़ रुपए को डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के कर्मचारियों की पेंशन पर खर्च किया जाएगा। मतलब जो बीएसएनएल अब से पहले, अब से 8-10 साल पहले ये कहा करता था अपने कर्मचारियों को कि आप जो है अपने घर बैठ जाइए, आपके लायक कोई काम नहीं है, क्योंकि लगातार गर्त में जा रहा था बीएसएनएल। वो बीएसएनएल अब अपने कर्मचारियों को वेतन भत्ता या फिर जो उनकी पेंशन थी सब कुछ देगा 17,510 करोड़ रुपए से, और ये सब कुछ संभव हो सका है भारत सरकार की वजह से। पिछले वित्त वर्ष 2023 में सरकार ने भारतनेट योजना पर 1500 करोड़ रुपए का बजट दिया था, जो इस बार बढ़ाकर 8500 करोड़ रुपए कर दिया गया है। 2024 में आंकड़ा बढ़कर 5000 करोड़ रुपए हो गया। वहीं अंतरिम बजट 2024 में भारत सरकार ने भारतनेट योजना का बजट बढ़ाकर 8500 करोड़ रुपए कर दिया गया। ये भारतनेट का वो योजना है जिससे हर घर तक, हर गांव तक, हर गली तक, हर मोहल्ले तक भारतनेट के जरिए इंटरनेट की सुविधा बीएसएनएल पहुंचा सके। तो निर्मला वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने जिस तरीके से ये बजट पेश किया है वो सीधा सीधा एक रिवाइवल है बीएसएनएल को, और इसकी उपयोगिता उस वक्त ज्यादा बढ़ जाती है जब बीएसएनएल के साथ टाटा का नाम जुड़ जाता है। मतलब अब जो हमारा डेटा होगा वो टाटा सुरक्षित रखेगी। टाटा के साथ 15,000 करोड़ रुपए की डील भारत सरकार ने की है। इस 15,000 करोड़ में भारत का डेटा कहीं भी, भारत के जो ग्राहक हैं उनका डेटा कहीं बाहर सेव नहीं किया जाएगा, ये सारा डेटा सेव किया जाएगा हिंदुस्तान में ही। और ये जो हुआ है सब कुछ, जो बॉयकॉट चला था जियो का, उसका नतीजा ये भी हुआ कि पिछले एक महीने में 27 लाख नए यूजर्स बीएसएनएल पर आए हैं। 8 से 10 हजार सिम रोज बिक रहे हैं और तकरीबन 2.5 लाख लोगों ने अपना सिम पोर्ट करवाया है। और कमर कसली है बीएसएनएल ने भी, बीएसएनएल ने भी 1000 नए 4G टावर्स अब तक वो लगा चुका है। तो भारत सरकार ने जो ये कदम उठाया है कि एक फेयर मार्केट मिलना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से मोनोपोली बाजार में चल रही थी, वो मोनोपोली थी जियो की। जियो ने आपके 20 से 25 परसेंट दाम बढ़ा दिए थे, जिससे कि लगभग 250 करोड़ रुपए का फायदा अंबानी ग्रुप को हुआ था। और दूध के धुले हुए वोडा वीआई और आपका जो और टेलीकॉम कंपनियां हैं वो भी नहीं थे। जैसे ही जियो ने अपने रेट बढ़ाए, वोडाफोन आइडिया ये जो टेलीकॉम कंपनी थी उन्होंने भी अपने रेट बढ़ा दिए और साथ में इनके बचा बीएसएनएल जो लगातार जर्जर हालत में चल रहा था। तो ये तो काम किया है बीएसएनएल के लिए भारत सरकार ने। अब आप समझिए कि एक आम चर्चा लोगों में क्यों है कि क्या अंबानी जी से बदला लिया है प्रधानमंत्री मोदी ने। उसके लिए आप समझिए, चुनाव प्रचार के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कि क्या आपके यहां भी पैसों से भरा टेम्पो पहुंच गया है, क्योंकि वो अंबानी अडानी पर हमला करना उन्होंने कुछ कम कर दिया था।
हालांकि राहुल गांधी ने भी उसका जवाब दिया था और फिर सरकार ने जो ये अब कदम उठाया है, एक दशमलव दो लाख, लगभग सवा लाख करोड़ रुपए जो दिए हैं, वो उसे समझिए कि अंबानी जी के यहाँ शादी हुई, शादी में सभी विपक्षी पार्टियों को न्योता दिया गया, सभी जो है पक्ष सत्ताधारी पार्टी को न्योता दिया गया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे, वहां आपकी ममता बनर्जी पहुंची, एम के स्टालिन पहुंचे, अखिलेश यादव पहुंचे, लालू जी का पूरा परिवार पहुंचा। तो अब विपक्ष सीधे तौर पर ये पहले ये समझ लीजिए कि अंबानी जी के जो रिश्ते हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी हैं और वो विपक्ष जो इस देश का विपक्ष है उससे भी मधुर रिश्ते हैं। हालांकि राहुल गांधी इस शादी में नहीं पहुंचे थे, तो विपक्ष के पास जो मुद्दा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबंध अंबानी परिवार से कुछ खास हैं, अडानी परिवार से कुछ खास हैं, और इन दोनों घरानों के बाद से के हाथ की कठपुतली बनकर यह सरकार चल रही है। हालांकि इस बात का चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बहुत नुकसान भी हुआ, और क्या इस नुकसान की भरपाई करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने इतना बड़ा पैकेज बीएसएनएल को दिया। हालांकि सवाल यह भी है कि आखिर आपने इतनी जर्जर हालत में बीएसएनएल को जाने ही क्यों दिया गया, जब आज कंपनियां सिक्स जी की तैयारी कर रही हैं, फाइव जी प्रोवाइड कर रही हैं, ऐसे में बीएसएनएल थ्री जी पर क्यों अटका है? आपने बीएसएनएल को पहले रिवाइव क्यों नहीं किया? खैर, देर आए दुरुस्त आए, वो भी बात यहां ठीक है। तो क्या चुनाव में जो प्रधानमंत्री मोदी को नुकसान हुआ है इस मोनोपोली के जरिए, जिस तरीके से <clears throat> अंबानी अडानी का नाम लेकर घेरा जाता था, उसके हिसाब से जो अंबानी अडानी का नाम लेकर घेरा जाता था, क्या उसका बदला लेने के लिए अब बीएसएनएल को रिवाइव किया गया है? तो आप समझिए कि 27 लाख नए कस्टमर गए हैं बीएसएनएल की तरफ, ढाई लाख लोगों ने पोर्ट करवा लिया है, एक हजार नए फोर जी के टावर्स लगा चुका है बीएसएनएल। और यह भी समझिए कि जो फिलहाल नेट प्रोवाइडर कंपनियां हैं, वो आपका जियो हो या फिर आइडिया हो या फिर वोडाफोन हो, उनमें अभी भी 40 परसेंट जो हिस्सेदारी है वो चाइना की है या फिर किसी विदेशी कंपनियों की है। मतलब पूरी तरीके से स्वदेशी नेट अब तक प्रोवाइड हिंदुस्तान में नहीं करवाया गया है, लेकिन बीएसएनएल जो है वो पूरी तरीके से आपको स्वदेशी नेट प्रोवाइड करेगी, जिसके लिए वो अपना ढांचा लगातार तैयार कर रही है। अब यहां इसीलिए जो बीएसएनएल के दाम है, बीएसएनएल के जो प्लान्स हैं, वो आपको सस्ते दामों पर मिलेंगे। तो जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी ने रिवाइवल देने का काम किया है, भारत सर, भारत सरकार ने रिवाइवल देने का काम किया है बीएसएनएल को। यहां याद करिए, गूगल भी जब अकेला सर्विस प्रोवाइडर था तो उसने भी अपनी मोनोपोली बाजार पर स्थापित कर दी थी और कई भारतीय ऐप्स को अपने प्ले स्टोर से बाहर निकालकर फेंक दिया था कि अगर आपको अपना सामान यहां बेचना है तो आपको जो जितना टैक्स मैं कहता हूं उतना ही देना होगा। भारत सरकार ने उस पर भी काबू किया था, उस पर भी लगाम लगाई थी और अब जियो की जो मोनोपोली है 45 करोड़ कस्टमर्स के साथ वो भी भारत सरकार खत्म करने की तरफ अब है। और जियो पर इसका फर्क क्या पड़ा है, नहीं पड़ा, वो भी आप समझ लीजिए। तीन सौ उनचास का एक जियो का प्लान हुआ करता था जिसे जियो ने बंद कर दिया था, लेकिन अब जियो ने उसे वापस से बाजार में उतार दिया है। उस प्लान को आप ले सकते हैं। तो बीएसएनएल अब अपने पैरों पर लगातार खड़ा होने की कोशिश कर रहा है और कर भी रहा है, बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, जिससे बाजार एक फेयर मार्केट आपको मिल सकेगी, जिसका प्लान आपको सस्ता लगेगा उस प्लान की तरफ आप उस कंपनी की तरफ जा सकेंगे। खैर, देर आए दुरुस्त आए, सरकार की कंपनी टेलीकॉम सेक्टर में होना जरूरी थी जो मजबूती के साथ प्राइवेट कंपनियों को टक्कर दे सके, और अब बीएसएनएल उस दिशा में बढ़ गया है। तो जिस तरीके से बीएसएनएल को रिवाइव करने का काम मोदी सरकार ने किया है और अंबानी जी को भी जो है बड़ा झटका देने का काम मोदी जी ने किया है, उस पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार।